स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो श्रृंखला में। मेरा नाम है HP SOLANKI. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंत्योदय अन्न योजना के लाभार्थियों और प्राथमिक घरेलू लाभार्थियों को निःशुल्क खाद्यान्न प्रदान करने के लिए नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना को मंजूरी दे दी है। नई योजना को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का नाम भी दिया गया है। याद रहे, देश के 80 करोड़ से अधिक गरीब और अत्यंत निर्धन लोगों को इसका लाभ मिलेगा। अगर इसकी पृष्ठभूमि की बात करें तो वर्ष 2022 के अंत तक इसी नाम से एक अन्य योजना पहले से ही संचालन में थी। इस पूर्ववर्ती योजना को अप्रैल 2020 में कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के एक हिस्से के रूप में शुरू किया गया था। इसके पश्चात सरकार ने पूर्ववर्ती पीएमजीकेएवाई योजना में दो मौजूदा खाद्य सब्सिडी योजना को समाहित करके 1 जनवरी 2023 से इस नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना को लागू किया। आपको इस योजना की विशेषताओं से अवगत करा दें। योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत पात्रता के अनुरूप सभी अत्यंत निर्धन लोगों को और अधिक गरीब लोगों को वर्ष 2023 के लिए निःशुल्क खाद्यान्न प्रदान किया जाएगा। यह योजना राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के प्रभावी और एक समान कार्यान्वयन के लिए खाद्य एवं सामाजिक वितरण विभाग की दो सब्सिडी योजनाओं को समाहित करेगी। ये सब्सिडी योजनाएं इस प्रकार हैं: N A F N F S A के लिए एफ सी आई को प्रदत्त खाद्य सब्सिडी तथा विकेंद्रीकृत खरीद राज्यों के लिए खाद्य सब्सिडी। अगर इसके महत्व को देखें तो यह एकीकृत योजना गरीबों के लिए खाद्यान्न की पहुंच, वहनीयता और उपलब्धता के संदर्भ में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन 2023 के प्रावधानों को मजबूत करेगी। अब आपको राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 का संक्षिप्त परिचय करा दें। 10 सितंबर 2013 को अधिसूचित तथा 5 जुलाई 2013 से लागू यह अधिनियम राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के दृष्टिकोण में कल्याण से अधिकार आधारित दृष्टिकोण की ओर एक आदर्श बदलाव का प्रतीक है। यह अधिनियम कानूनी रूप से 75% ग्रामीण आबादी तथा 50% शहरी आबादी को लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी टीडीएस के तहत रियायती खाद्यान्न प्राप्त करने का अधिकार देता है। इसके तहत प्राथमिकता वाले परिवारों की श्रेणी के लिए प्रति व्यक्ति प्रति माह खाद्यान्न की पात्रता 5 किलोग्राम है, जबकि अंत्योदय अन्न योजना के परिवारों के लिए प्रति परिवार प्रति माह 35 किलोग्राम खाद्यान्न उपलब्ध कराने का प्रावधान है। इसके तहत पात्र व्यक्ति चावल, गेहूं, मोटे अनाज क्रमशः 2, 3 और 1 रुपए किलो के राज्य सहायता प्राप्त मूल्यों पर खाद्यान्न प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रहे, इस अधिनियम के तहत राशन कार्ड जारी करने के उद्देश्य से परिवार की 18 वर्ष या उससे अधिक आयु की सबसे बड़ी महिला को घर की मुखिया होना अनिवार्य है। इस अधिनियम में महिलाओं और बच्चों के पोषण सहायता पर भी विशेष ध्यान दिया गया है। गर्भवती व स्तनपान कराने वाली माताओं गर्भावस्था के दौरान तथा बच्चे के जन्म के 6 माह के बाद भोजन के अलावा कम से कम छह हजार रुपए का मातृत्व लाभ भी प्राप्त करने का हकदार है। इसके साथ ही 14 वर्ष तक के आयु के बच्चे भी निर्धारित पोषण मानकों के अनुसार भोजन प्राप्त करने के हकदार हैं।
आपको हमारी ये वीडियो श्रृंखला कैसी लगी, आप लाइक या डिसलाइक का चुनाव कर सकते हैं। साथ ही HP SOLANKI study को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।